hello friends, एक बार फिर वेलकम करता हूं आपको अपने चैनल पे जिसका नाम है बागवानी। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो adenium अरेबिकम के बारे में है। और जैसा कि मैं आप लोगों को बता दूं कि मैंने पार्ट सेवन एट दोनों अपलोड कर दिया है और बहुत सारे लोगों ने पार्ट सेवन और एट दोनों बहुत अच्छे से देखा, बहुत प्यारे प्यारे कमेंट्स भी आए लोगों के, बहुत वीडियोस में इंटरेस्ट भी मैंने देखा कि लोग काफ़ी इंटरेस्ट से देख रहे हैं। और बहुत सारे लोगों ने कमेंट ये भी किया कि सर नाइन्थ पार्ट में हमें क्या करना है, जैसा कि आपने सेवेंथ पार्ट में बताया था कि एक फर्टिलाइज़र तो हमें नवंबर में ही दे देना है, नवंबर दिसंबर के बीच में ही दे देना है, और एक फर्टिलाइज़र जो है जो हमारा नेक्स्ट स्टेप का होगा वो हमें जनवरी में देना है, जिसकी वीडियो आप डालेंगे, लेकिन अभी तक आपने उसकी वीडियो नहीं डाली है। तो फ्रेंड्स, नाइन्थ पार्ट में मैं वही बताऊंगा कि आपको कौन सा वो फर्टिलाइज़र है जिसे आपको जनवरी के महीने में या यूं कहें दिसंबर बीतने के बाद जनवरी के फर्स्ट सेकेंड वीक तक आपको दे देना है, क्योंकि फरवरी में जाके इस पौधे की रिपोर्टिंग हम करेंगे, मीडिया को थोड़ा रिचार्ज करेंगे और बहुत सारे इसमें काम करेंगे जो कि आने वाले टाइम में मैं इसको आपको बताऊंगा। तो पहले नाइन्थ पार्ट में देख लेते हैं। तो आज का जो विषय है फ्रेंड्स वो ये है कि आपको तैयार करनी है एक खाद। अब इसके लिए आपको क्या करना है कि प्याज के छिलकों को लेना है। प्याज का छिलका ये नहीं कि प्याज आपने काटा और उसके जो लेयर्स होते हैं उसको निकाल के रख दिए, ये हमें लेना है जो ड्राई वाले छिलके होते हैं। तो ड्राई वाले छिलकों को आपको लेना है एक मुट्ठी, ये पूरा जो भर के जो होता है इतना आपको ले लेना है। आप मेरे हाथ से अंदाज़ा लगा पा रहे होंगे कितना है, ये इतना आपको लेना है। इसको एक डब्बे में आपको भरना है। जैसे कि ये एक मेरे पास खाली डब्बा था जिसमें ढक्कन भी लगा है, आ, ये डब्बा जो है मैं इसमें लूँगा क्योंकि ये थोड़ा सा ख़राब भी हो गया था डब्बा, चूहों ने काट दिया तो, तो मैं इसको अपने गार्डनिंग पर्पज़ में यूज करता हूँ। अब इसमें हमें क्या करना है, इसको भर लेना है। अब जैसे इसको हमने इसमें भरना शुरू कर दिया, ये आप देखिए, भरने के बाद हम इसमें पानी को थोड़ा ऐड करेंगे। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे सर पानी भरने के बाद भी पत्ता डाल सकते थे, ये छिलके डाल सकते थे। तो अगर ऐसा आप करेंगे तो आपकी पत्तियां सब ऊपर तैरती रहेंगी और आपको किसी स्टिक से बड़ी परेशानी हो जाएगी एक एक पत्ती को पानी में डुबोने के लिए। तो बेहतर है कि आप ऐसे करके अगर करेंगे तो आपको परेशानी नहीं होगी और पत्तियां भी ईज़िली जो है भर जाएंगी इसमें और आपका काम भी काफ़ी ईजी हो जाएगा। तो ये देखिए, ये मैंने जो है प्याज का छिलका जो है इसमें पूरी तरह से भर दिया और इसको थोड़ा सा आप दबा दीजिए किसी चीज़ से अगर आपके पास कुछ है तो, ताकि नीचे थोड़ा सा बैठ जाए। अब इसमें हमें करना क्या है फ्रेंड्स, हमें पानी भरना है। तो ये देखिए यहाँ पे चूहों ने काटा है तो मैं थोड़ा नीचे तक ही भरूंगा पानी, और कोशिश करना है कि आप एक लीटर पानी भरिए। अब देखिए मैं इसमें पानी भर रहा हूँ तो ये नीचे से निकलेगा नहीं और ये पूरा प्याज जो है इस पर दब जाएगा। देखिए मैंने कहाँ तक पानी भरा है, आपको अंदाज़ा लग रहा होगा। और ये सारे प्याज के छिलके ऊपर आ गए हैं, क्योंकि अब हमें इसको कुछ करना नहीं है, हमें इसको थोड़ा सा ऐसे दबा देना है कि ये सभी डूब जाएं पानी में। अगर नहीं डूबते हैं तो किसी लकड़ी या स्टिक की वजह से ए, मदद से आप इसको जो है इसको ऐसे दबा दीजिए पानी में, ताकि ये सारा का सारा जो है डिप रहे। अब जो है इसका ढक्कन हमें बंद कर देना है। ढक्कन बंद करने के बाद आप इसको ऐसे रख देंगे। आप ये अंदर देख पा रहे हैं कि पूरा भरा हुआ है। आप इसको ऐसे रख देंगे, कहीं पे भी रख दीजिए शेडी एरिया में, जहाँ पे आपको लग रहा हो कि धूप नहीं लगेगी या कुछ ऐसा आ, कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा, रख दीजिए। 24 घंटे के लिए आपको रखना है। 24 घंटे के बाद इसका एक जैसे कहते हैं जो चाय चाय के जैसा एक टी जो है, यानी इसका जो प्याज के छिलके का रस है वो पानी में मिक्सअप हो जाएगा। जो भी इसकी न्यूट्रिएंट्स वैल्यू है वो सारी मिक्सअप हो जाएगी। आपको इस पानी को निकालना है और निकालने के बाद एक लीटर पानी में, जैसे कि ये एक लीटर के करीब में है, क्योंकि ये जो मग होता है वो एक लीटर का होता है, और इसमें जो है मैंने सारा पानी इसमें ऐड कर दिया, बस थोड़ा सा पानी बच गया जो ऊपरी छेद की वजह से। तो एक लीटर समझिए ये पानी है आपका, आपको भी एक लीटर में ही घोलना है। जो एक मुट्ठी प्याज का छिलका है एक लीटर पानी में घोल के और उसको रख देना है चौबीस घंटे के लिए। जैसे मैंने अभी सुबह के टाइम में मैंने इसको रखा आठ बजे, कल सुबह फिर आठ बजे के करीब नौ बजे के करीब आप इसको ढक्कन को खोल के इसको छान लेंगे, इसका पानी पूरा निकाल लेंगे। और जैसे एक लीटर पानी है तो उसको क्या करना है, आपको आधा आधा दो भागों में बांट देना है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, यानी आधे आधे लीटर में बांट देंगे। आधे लीटर को पाँच पौधों में, आधे लीटर को पाँच पौधों में, यानी एक लीटर जो पानी है आपका वो दस पौधों में ये एक लीटर का जो मिक्सचर बनेगा सोल्यूशन, वो दस पौधों के लिए सफिशिएंट होगा। चूँकि मेरे पास arebicum के दस ही पौधे हैं, दस ही पौधे मैंने मंगाए थे राजीव कुमार जी से, तो दस पौधे हैं तो दसों में मुझे सौ हंड्रेड हंड्रेड एम एल सभी पौधों को देना है। अब इसमें करना क्या होगा कि सौ एम एल आप कैसे मेजर करेंगे, तो आपको कुछ नहीं करना है कि अगर आधे लीटर पानी है तो जैसे एक लीटर पानी है तो इसमें थोड़ा सा और पानी आप एडअप कर लीजिएगा, और एडअप करने के बाद आपको जितना पानी की रिक्वायरमेंट है, जैसे एक पौधे में मेरे इसमें आ, मैं ढाई सौ से तीन सौ एम एल पानी देता हूँ, तो हंड्रेड एम एल आपका फर्टिलाइज़र का है, दो सौ एम एल एक्स्ट्रा पानी आपको लेना पड़ेगा। तो आपको उस हिसाब से अपना उसमें उतना पानी एक्स्ट्रा ऐड करके आपको सभी पौधों में दे देना है। तो ये फर्टिलाइज़र आपको देना है जनवरी के महीने में, और ये आप ऐसा नहीं है कि सिर्फ जनवरी में दे सकते हैं। चूँकि मैं वीडियो की एक सीरीज़ बना रहा हूँ तो इसलिए मैंने आपको ये नौ नंबर का जो पार्ट है, पार्ट नाइन है, उसमें मैंने आपको ये फर्टिलाइज़र बताया कि प्याज के छिलकों का कैसे हम यूज करके अपने पौधों को दे सकते हैं। तो प्याज के छिलके को अब यूज क्यों करना है, क्यों इसका क्या बेनिफिट है, क्या इसकी न्यूट्रिएंट्स वैल्यू है, क्यों हम इसे यूज करते हैं, नहीं यूज करेंगे तो कोई परेशानी है, इसके बारे में जान लेते हैं। जैसे प्याज का जो छिलका होता है फ्रेंड्स, उसमें आयरन, सल्फ़र, खास करके सल्फ़र की वजह से ही आँख में वो लगता भी है, लेकिन सल्फ़र, आयरन, पोटेशियम, मैग्नीशियम, इन सबों का एक बहुत ही रिच सोर्स होता है, जो कि हम लोग अपने किचन में भी यूज कर सकते हैं। कभी खाना बनाइए उसमें भी हम लोग बहुत सारे प्याज के छिलके फेंक देते हैं, लेकिन बेसिकली इसके बहुत सारे यूज होते हैं। स्किन प्रोडक्ट्स बनाने में आजकल तो प्याज के छिलकों का ऑयल भी बनता है, आपने देखा होगा कि प्याज के छिलकों का जो है मामा अर्थ वाले बनाते हैं। तो बहुत सारे प्रोडक्ट्स जो बन रहे हैं आजकल प्याज, अगर आपके बाल पक रहे हैं, बाल में वो है, तो इसके भी बहुत सारे यूजेस हैं। तो प्लांट्स में भी बहुत अच्छा यूज कर ये काम करता है, क्योंकि प्लांट्स में सल्फ़र, आयरन, मैग्नीशियम, कैल्शियम, इन सभी की ज़रूरत होती है, तो इन सभी की ये भरपाई करता है। मैंने तो ये भी देखा है बहुत सारे जगहों पे कि जो राजस्थान जैसे जगहों पे जहाँ पे चिलम पीते हैं लोग, चिलम या हुक्का जहाँ पे पीते हैं, तो बुज़ुर्ग लोग जो उसमें से ऐश बचता है, जो राख बचती है, उसका यूज अपने पौधों में सल्फ़र और ऐसे कमियों को दूर करने में यूज करते हैं, जो कि बहुत ही रिच सोर्स होता है। तो ऐसे चीज़ों को आप भी यूज कर सकते हैं। तो इस वजह से हम लोग यूज करते हैं। और रात भर भिगोने का तात्पर्य ये होता है कि ये सारा चीज़ जो है लिक्विड फर्टिलाइज़र, जैसे कहते हैं ना टी फर्टिलाइज़र, तो टी के रूप में ये कन्वर्ट हो जाता है। और बाकी हम इसको अगर पौधों में यूज करें तो एक रिच सोर्स बनेगा आपके सल्फ़र का, कैल्शियम का, मैग्नीशियम का, तो आपके पौधे की चमक भी बढ़ती है। और पौधे में जैसे कहते हैं ना कि रूटिंग एंटी, जैसे कहते हैं रूट प्रोपेगेशन के लिए बहुत अच्छा चीज़ होता है ये। बहुत सारे लोग तमाम प्रोडक्ट्स यूज करते हैं, मैं इवन मैं भी यूज करता हूँ दुनिया भर की चीज़ें रूट्स को प्रोपोगेट करने के लिए, वाइट रूट्स के लिए, जिसको फाइबरस रूट बोलते हैं, तो उनके लिए भी आप इसको प्याज के छिलकों का फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। तो ये रही फ्रेंड्स टोटल बात कि क्यों यूज करना चाहिए, क्या इसका काम है, क्या बेनिफिट है, तो ये सारी चीज़ें हैं।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आप लोगों को बताया था कि इसको हमें जो प्याज का हमारा ये छिलका था, हमको इसको पानी में डाल करके 24 घंटे के लिए रख देना है। और ये 24 घंटे अभी हो चुके हैं, आप देख रहे हैं कि अंदर जो है हल्का हल्का भाप जो है बना हुआ है। अब हमें इसे करना क्या है, इसे खोल करके अपने पास जो है जो भी पानी है, जैसे मेरे पास 10 प्लांट हैं तो मैं इसमें 2 लीटर 3 लीटर पानी एक्स्ट्रा ले करके उसमें ये सारा चीज़ें मैं मिक्स कर दूंगा और अपने पौधों को बराबर मात्रा में उस मिक्सचर को दे दूंगा। तो मेरे पास देखिए अभी ये बकेट में मैंने, ये देखिए बकेट में मैंने इसमें 2 से 2.5 लीटर पानी लिया हुआ है। अब मैं इसमें जो है इस बकेट में ये अपना जो भी सलूशन है इसको मैं निकालूंगा। तो इसको निकालने से पहले मुझे इसे अच्छे से निकालना पड़ेगा ताकि इसके छिलके साथ में ना हो। तो मैं जो है एक काम करूँगा कि इसमें मैं निकाल करके और फिर जो है ये चीज़ें एडअप करूँगा। तो पहले मैं इसको निकाल लेता हूँ, फिर आपके साथ शेयर।
पानी का तो करता हूँ।
आप देख पा रहे हैं कि ये जो है पानी पूरा एक बियर के जैसा या एक टी जैसे बोल सकते हैं, एक टी के जैसा बन गया है, आप देख पा रहे होंगे। ये मैं आपको खोल के भी दिखा दूंगा।
तो आप ये देख पा रहे हैं फ्रेंड्स कि इतना जो है मैंने पानी लिया था, यानी ये आधे लीटर के करीब है, तो इसमें मैं ढाई लीटर पानी मैंने लिया हुआ है, इसमें मैं मैं मिक्सअप कर दूंगा। तो आप देख पा रहे हैं ये पूरा का पूरा जो है, ये देखिए ये पूरा पानी जो है मिक्सअप होने के बाद एकदम से ये टी के कलर का हो गया है, यानी बिल्कुल ही एक बियर का कलर हो गया है। आप ये देख पा रहे हैं। तो ये फ्रेंड्स हमें जो है अपने पौधों में देना है। ये आप अपने रोज़ेज़ में भी दे सकते हैं, अपने किसी भी प्लांट में दे सकते हैं। तो मैं इसमें से थोड़ा सा निकालूंगा, जैसे ये मेरा 400 एम एल के करीब पानी है, चार से साढ़े चार सौ एम एल के करीब। तो मैं एक एक प्लांट में जो है इसको देना, ऐसे इसको दे देना है पूरी तरह से। क्योंकि ये मुझे पूरे 10 प्लांट में देने हैं, तो मैं जो है चार चार सौ, साढ़े चार चार सौ एम एल पानी जो है, यानी आधे लीटर पानी मैं अपने सभी पौधों को दे दूंगा। तो फ्रेंड्स यही प्रोसेस है, यही आपको करना है। तो अपने फ्रेंड्स सभी पौधों को, अपने दसों पौधों को ऐसे करके आपको दे देना। अब मैं इस बॉक्स को खोल के दिखा देता हूँ, नहीं तो बहुत सारे लोग कहेंगे कि सर उसमें आपने पता नहीं क्या रखा था, क्या किया है। ये देखिए, ये जो प्याज का छिलका है, ये देखिए अभी तक ऐसे पड़ा हुआ है। आप चाहें तो एक बार इसे और भी इसको यूज कर सकते हैं, इसमें पानी भर के इसको रख दीजिए रात भर के लिए और 24 घंटे में एक बार और कर लीजिए। और ये 2 से 3 बार के ज़्यादा आपको यूज नहीं करना है। और बेसिकली अगर एक बार ही यूज करते हैं तो बहुत ही बेहतर रिजल्ट मिलेगा। अब ये आप इसको क्या कर सकते हैं, कहीं पे भी आप इसको डाल देंगे या मिट्टी में मल्चिंग कर देंगे तो भी ये आपका बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र का सोर्स है। ऐसा नहीं है कि ये कोई वेस्ट चीज़ है, इसको फेंक देना है, ऐसा कोई काम नहीं है। इसको भी आप जो है सॉइल के अंदर जो है दबा सकते हैं, आपका बहुत अच्छा ये फर्टिलाइज़र का काम करेगा। तो ये आप देख पा रहे हैं, ये प्याज का छिलका जो है इसमें बहुत सारा नेचुरल फिनोमिना होता है। तो आप जो है इसको ऐसे यूज कर सकते हैं। और बाकी रही फ्रेंड्स कि आपको ये फर्टिलाइज़र इस बार दे देना है इस मंथ में, और उसके बाद नेक्स्ट आपको जनवरी के जनवरी के फर्स्ट वीक में अगर आप दे देते हैं तो भी बेटर है, या फिर दिसंबर के एंड में दे देंगे तो भी ठीक है। लेकिन कोशिश करिए कि इसको 1 से 2 बार ज़्यादा से ज़्यादा दीजिएगा, उससे ज़्यादा मत दीजिएगा अभी के टाइम में, क्योंकि फरवरी में हमें रिपोर्टिंग वगैरह करनी है, तो उस टाइम में फिर से हमें एक नए प्रोसीजर से चलना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो समझ में आ गई होगी। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी यूनिक सी इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।